हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम Lucky Khandelwal है। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि अभी SSC CGL 2021 के जो एग्ज़ाम फॉर्म थे वो भरे हुए थे और उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लॉज था कि 28 जनवरी के बाद आप अपने एग्ज़ाम फॉर्म में CHANGES कर सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा उन लोगों के लिए जिन्होंने SSC CGL 2021 का एग्ज़ाम फॉर्म भरा था, लेकिन बाय चांस उनसे कुछ मिस्टेक हो गई है, या तो फ़ोटो में मिस्टेक हुई है, signature मिस्टेक हुई है, या फिर बहुत लोग ऐसे हैं जिनकी कैटेगरी UR है लेकिन वो कैटेगरी को चेंज करके EWS करना चाहते हैं, और बहुत लोग ऐसे हैं जो कि कोविड के बाद से अपना exam center भी चेंज करना चाहते हैं। तो वो सारे CHANGES आप कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और आपको देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, आप जाएंगे S S C dot N I C dot in पे, वहाँ पे आपको ये विंडो मिलेगी। यहाँ पे आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। लॉगिन जैसे ही आपने कर लिया, हाँ अब आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, ये विंडो सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए खुली हुई है जिन्होंने SSC CGL 2021 के लिए सक्सेसफुली अप्लाई किया था। अब यहाँ पे जैसे ही आपने लॉगिन किया तो आपके सामने ऐसी कुछ विंडो खुलेगी जिसमें आपको पहली बार यहाँ पे री अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिलेगा। री अप्लाई पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसी कुछ विंडो खुलेगी, ठीक है, जिसमें यहाँ पे आपको नंबर ऑफ़ अटेम्प्ट जो हैं आपके वो दिख जाएंगे, क्योंकि अभी तक मैंने सिर्फ एक ही बार फॉर्म मेरा फिल किया है तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ अटेम्प्ट्स आ रहे हैं वन। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ध्यान रखने की वो ये है कि ये जो विंडो है ये आपकी 28 जनवरी से 1 फरवरी के रात साढ़े ग्यारह बजे तक खुली हुई है, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, जो भी कैंडिडेट है वो मैक्सिमम अपना जो फॉर्म है वो दो बार दोबारा सबमिट कर सकता है। पहली बार अगर जैसे ये फर्स्ट अटेम्प्ट था मेरा, अगर मैं अभी कुछ CHANGES करके फॉर्म को दोबारा सबमिट करता हूँ तो मेरी फ़ीस टू हंड्रेड रुपीज़ लगेगी, और उसके बाद भी अगर कुछ CHANGES रह जाते हैं मैं दोबारा सबमिट करता हूँ तब मेरी फ़ीस फाइव हंड्रेड रुपीज़ लगेगी। वो एसएससी ने यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है, ठीक है। और इसमें एक और चीज़ करी हुई है कि जो भी आपका लेटेस्ट मॉडिफाइड होगा, जैसे ये है मेरा नंबर वन, इसके बाद अगर मैंने सेकंड नंबर का जो फॉर्म है वो दोबारा भरा तो जो नंबर वन है वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा और जो दूसरा नंबर वाला होगा उसको एसएससी रिकमेंड करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको I declare का जो आएगा ये बटन, इस पर आप टिक करेंगे और उसके बाद ये जो अप्लाई वाला बॉक्स है इस पर आप क्लिक कर देंगे। अप्लाई वाले बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आपसे ये पूछेगा कि ये आपका सेकंड अटेम्प्ट है और इसमें आपकी दो सौ रुपये की फ़ीस लगेगी, तो क्या आप CHANGES करना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया येस बटन के ऊपर। येस बटन पे क्लिक करने के बाद जो भी CHANGES हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। मुझे एक माइनर सा चेंज करना था तो वो मैंने यहाँ पे कर दिया है। उसके बाद मैंने I agree का जो बटन है उस पर क्लिक किया उसके बाद कैप्चा एंटर करा, उसके बाद आप प्रीव्यू बटन पे जाएंगे। प्रीव्यू बटन पे आप जैसे ही गए तो आपके पास जो पूरी डिटेल्स होंगी आपके फॉर्म की वो आपके पास आ जाएंगी। और उसके बाद भी अगर आपको कुछ CHANGES करना है तो वो आप एडिट या मॉडिफाई वाले बटन पे क्लिक करके CHANGES कर सकते हैं, क्योंकि एसएससी आपको ये ऑप्शन दे रहा है तो इसका गलत फ़ायदा ना उठाएं। दो सौ रुपये की फ़ीस आपकी अभी लगेगी और अगर इसके बाद आप दोबारा CHANGES करेंगे तब आपकी फ़ीस पाँच सौ रुपये लगेगी। तो आपको जो भी CHANGES करना है वो आप पहली बार में कर लें। तो मैंने यहाँ पे मुझे कुछ भी CHANGES नहीं करना है तो मैं सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूँगा। सबमिट वाले बटन पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो मेरे सामने ये विंडो खुली कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो प्रोविजनली एक्सेप्ट हो गया है, अब आपको पेमेंट करना होगा। तो मैंने पेमेंट करा, उसके बाद मेरे सामने ऐसी विंडो खुली कि जो आपका पेमेंट का ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल हो चुका है। अब इसके बाद क्या करें, आप अपना जो पेमेंट है वो दोबारा चेक करें। अब यहाँ पे आप देखते हैं क्या है, नाम मेरा यहाँ पे लिखा हुआ है, फ़ी स्टेटस जो मेरा ये है अटैम्प्ट वो लिखा हुआ है कि जो फर्स्ट वाला है वो यहाँ पे कैंसिल कर दिया गया है और जो सेकंड वाला है उसको प्रोविजनली एक्सेप्ट कर लिया गया है। और यहाँ पे ट्रांजैक्शन की डेट भी लिखी हुई है। जो मैंने सबसे पहले अप्लाई किया था वो था छब्बीस दिसंबर को और जो सेकंड बार मैंने अप्लाई करा वो है आपका अट्ठाईस जनवरी को। और यहाँ पे आप देखें पेमेंट का जो स्टेटस है वो भी लिखा हुआ है, फर्स्ट भी कंप्लीट है, सेकंड भी कंप्लीट है। और इसके बाद जो एप्लीकेशन फॉर्म है नंबर वन जो है वो कैंसिल हो चुका है और नंबर टू जो है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है। सेम यहाँ पे हो गया है, पेमेंट हो चुका है। अब इसके बाद ये एक और मैं चीज़ आपको बताता हूँ कि जो लोग यूआर कैटेगरी से हैं और अपनी कैटेगरी को ईडब्ल्यूएस में चेंज करना चाहते हैं वो कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे। जैसे ही आप लॉगिन कर लेंगे उसके बाद या आप यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसी कुछ विंडो खुलेगी जिसमें यहाँ पे आपको दिखेगा एडिट का बटन। एडिट बटन पे क्लिक करने के बाद एक सेकेंड, हाँ, एडिट बटन पे क्लिक करने के बाद जो आपके सामने ये विंडो खुलेगी इसमें आपके कैटेगरी का ऑप्शन नहीं आएगा। तो इसमें सबसे पहले आप करेंगे सेव और सेव के बाद आप करेंगे नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो सेकंड विंडो खुलती है ना उसमें आता है कैटेगरी चेंज करने का ऑप्शन। तो इसमें आप दोबारा करेंगे एडिट पे क्लिक और इसमें आपसे पूछेगा कि एडिशनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको चेंज करना है तो वो आप यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आप यहाँ पे आपकी कैटेगरी जो है ईडब्ल्यूएस दो बार सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करेंगे। सेव बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे I agree, I agree के बाद फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके जो भी आपका रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर होगा <clears throat> या फिर रजिस्टर्ड आपका ईमेल होगा, दोनों पे एक एक ओटीपी आएगा और वो आपको यहाँ पे डालना होगा। ओटीपी एंटर करने के बाद जो आपकी कैटेगरी है वो चेंज हो जाएगी। और अगर आपको कैटेगरी चेंज करके अपना एग्ज़ाम फॉर्म फिल करना है तो पहले आप आपकी कैटेगरी चेंज करें, उसके बाद ही आप एग्ज़ाम फॉर्म को फिल करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ भी डाउट है तो वो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.